दोस्तों, डिलिवरी कमपणी में अगर आप कुरियर डिलिवरी का जॉब करते हो, तो यहाँ पर दो बड़े एडवांटेज है, जोइन करने के लिए, सबसे पहला तो आपको यहाँ पर फिक्स सेलेरी भी दी जाती है, और अगर आप पर पैकेट काम करना चाते हो, तो आप वो भी कर सकते हो, और दूसरा एडवांटेज है, अगर आपके पास अपना खुद का कोई वहिकल नहीं है, तो भी आप यहाँ पर जॉइन कर सकते हो, यहाँ पर आपको वहिकल भी रेन पर दिया जाता है, दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिलिवरी कमपनी क जॉइनिंग प्रोसेस की कम्प्लीट जानकरी देने वाला हूँ, किस तरह से आप घर बैठे, डिलिवरी कमपनी में अपना जॉइनिंग प्रोसेस कम्प्लीट कर सकते हो, यहाँ पर जॉइन करने के लिए कौन-कौन से डॉकमेंट आपके बास होने चाहिए, सबसे इन्पो क्योंकि यहाँ पर फिक्स सेलेरी भी दी जा रही है, तो जॉब टाइमिंग आपका किस तरह से रहने वाला है, तो इस सारी बाते में आपको डेटेल में इस वीडियो में आगे बताने वाला हो, तो बस आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीड अगर आप यहापर बाइक या स्कूर्टी के साथ अगर आप जोईन करना चाहते हो तो उसके लिए आपके पास अपना खुद का पका ड्राइविंग लेसन और बाइक या स्कूर्टी की आर्सी होना ज़रूरी है अब इसी के साथ यहापर वहिकल में आप EV बाइक या फिर काम करते हो तो उसके लिए फिर आपका यहापर का जो job timing है उसके लिए आपको करना क्या होता है। आपको सुभा मॉर्णिंग में मिनिमम साथ बजे तक आपको इसके हफ़े विजिट करना है इसके हफ़े आपको जाना है जाने के बाद आपको। यहापर ऌबी और अगर आपको दिये हुए पार्सल जैसे के आपको 30, 40, 50 पार्सल जो भी आपको दिये जा रहे है वो अगर आपने दोपहर 2-3 बजे तक अगर आपने डिलिवर कर दिये तो उसके बाद भी आप घर पे जा सकते हो अब अगर आप यहाँ पर पर पैकेट पे काम करते हो तो जितने भी delivery partner जो होते है वो सुबह जल्दी इसके हप पर login कर लेते है और login करने के बाद वो जल से जल उनके area के जो भी parcel है वो वहाँ पर से pick कर लेते हैं तो अगर आप हपे अगर आप देरी से पहुचोंगे तो आपको जो parcel है उसके quantity आपको कम मिलेंगी तो इसलिए आपको सुबह का जो timing होता है वो तो यहाँ पर का fix है लेकिन उसके बाद जितने भी आपने parcel लिए है उन parcel को आपको उस दिन के अंदर deliver कर देना है अब जैसे कि मैंने आपको बता है कि fix salary या फिर आप per packet आप जैसे भी यहाँ पर काम कर रहे हो आपने जितने भी पार्सल लिए है वो पार्सल आपको उस दिन के अंदर deliver करना ज़रूरी है तो job timing को लेकर यही एक यहाँ पर की requirement होती है अब सबसे important बात करते है यहाँ पर आपको fix salary कितने दी जाती है और per packet आपको कितना पैसा मिलता है अब fix salary की अगर बात करे तो minimum यहाँ पर आपको 15,000 से लेकर आपको 16,000 तक fix salary दी जाती है अब यह आपके शहर पे भी depend करता है ऐसा नहीं कि जो salary में आपको बताई है उतनी ही salary आपको हर शहर में देखने के लिए मिलेंगी अब fix salary में आपको petrol incentive भी दिया जाता है petrol incentive जो है वो आपको minimum 3 रुपए per km के हिसाब से मिलता है जो भी आपका daily running हो जाता है यह आपकी bike जो भी पूरे दिन में जो घूम रही है पारसर डेलिवर करने के लिए तो उसके हिसाब से आपका जो भी km है वो शाम में count होता है और उसके हिसाब से आपको per km के हिसाब से 3 रुपए यहापर दिये जाते है अब अगर यहापर के per packet की बाग करे तो packet के हिसाब से minimum 16 रुपए per packet पर दिये जा रहे है वो भी आपके शहर पे depend करता है अब per packet में अगर आप काम करते हो तो इसमें आपको petrol का incentive नहीं मिलता petrol आपको अपने खुद के जेब से यहापर डलवाना होता है दोस्तों अब देख लेते हैं यहापर का joining process joining process के दावरान मैं आपको इसमें जो fixed salary और per packet वाला जो option आता है उस time पे आपको क्या करना है कौन सा option select करना है किसमें आपका जादा आरने होंगा वो भी मैं आपको इस joining process के दावरान बताने वाला हो अब आपको join करने के लिए आपको करना क्या है delivery app जो है उसको आपको play store से download कर लेना है वैसे मैंने description में इसकी link भी दे दी है तो जैसे आप app को download करके आप open कर लेते हो इस तरह से interface आपको दिखाए देता है अब यहाँ पर सबसे नीचे जो आप option देख रहे हो join and be a delivery partner उस पर आपको click कर देना है फिर आपसे कुछ permission मांगी जाएंगी उसे आपको allow कर देना है अब यहाँ पर आपको अपना mobile number एंटर करना है और नीचे get OTP पर click कर देना है फिर एक OTP आपके mobile number पर आएंगा वो OTP यहाँ पर डालके आपको नीचे next पर click कर देना है फिर इस तरह से interface open हो जाएंगा अब यहाँ पर सबसे पहले है personal detail इसमें सबसे पहले आपको आपका gender select कर लेना है उसके नीचे आपका first name, last name और आपके date of birth जो कि आपके आधार काड़े पर होती है वो उसके नीचे आपका जो address है permanent address वो आपको यहाँ पर fill कर देना है जैसे आप address डाल देते हो सबसे नीचे आप जैसे की देख पारे हो आपका pin code, city, state यह सब कुछ आपको fill करना है और उसके नीचे है have a referral code referral code भी मैंने नीचे description में दे दिया है वैसे optional होता है तो जैसे आप referral code आप डाल देते हो नीचे आपको save and proceed पे click कर देना है फिर second option है vehicle का अब vehicle में जैसे के आप यहाँ पर देख पारे हो अगर आप यहाँ पर बाइक या स्कूटी से जोइन कर रहे हो तो पहला option बाइक वाला select करना है अगर cycle से कर रहे हो तो cycle वाला तो जैसे ही आप इसमें से किसी एक option को आप select कर लेते हो उसके नीचे आप जैसे के देख पारे हो select payout model अब यह सबसे important है इसमें जादा तर लोग गलतिया कर देते है अब यहाँ पर आप जैसे कि देख पारे हो दो option दिये गए है पहला है fix pay और दूसरा है pay per package अब यहाँ पर आपको करना क्या है अगर आप fix salary पर काम करना चाहते हो या फिर आप per package तो अभी आप इसमें से कोई भी अगर आप option select कर लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है अगर आपने अभी यहाँ पर fix pay वाले option पर आपने ख्लिक कर दिया और बाद में अगर आपको per package काम अगर आपको करना रहा तो आप वैसे भी कर सकते हो आप वहाँ पर hub में request करके आप उस तरह से आपका जो यहाँ आपने service select की है वो आप change कर सकते हो लेगिन अब आपके लिए कौन सा best रहेंगा उसके लिए मैं आपको कुछ बात यहाँ पर बताना चाता हो देखे fix pay में क्या होता है जैसे कि आपको यहाँ पर 15,000-16,000 रुपए fix pay के यहाँ पर आपको दिये जाएंगे तो यहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है कि आपको यहाँ पर fix salary दी जारी है जो कि आपको 15,000-16,000 आपको मिलेंगी आपको पेट्रोल का incentive भी आपको अलग से मिल जाएंगा याँनिके पेट्रोल का incentive अगर आप यहाँ पर से अगर पेट्रोल का खर्च माइनस कर दे तो आपका जो monthly earning है वो 15,000-16,000 रुपए आपका हो जाता है लेकिन यहाँ पर जो आपको daily parcel दिये जाएंगे वो सभी parcel आपको उस दिन deliver करने है और आपको यहाँ पर छुट्टी भी आप बीच में नहीं ले सकते क्योंकि यहाँ पर आपको fix salary दी जारी है तो weekly एक आप आपको दिया जाता है लेकिन आपको बाकी बचे वे दिनों में जितने parcel दिये जाएंगे वो फिर 30, 40, 50, 60 जो भी parcel हो वो parcel आपको deliver करना ज़रूरी है लेकिन अगर आप यहाँ पर पर packet पे अगर आप काम करते हो तो इसमें क्या होता है आपको यहाँ पर जो भी season हो दे जैसे कि Amazon Festival होता है या फिर Flipkart का महासेल होता है या फिर जो भी कोई ऐसे दिनों दे जैसे कि दिवाली, दसेरा या फिर जब भी parcel का जो count है वो जादा होता है उस time पे जब आप यहाँ पर जादा parcel deliver करते हो तो आपका earning भी जो है वो जादा होता है क्योंकि आप 16 रूपे minimum एक packet के आपको दिये जा रहे है तो अगर आप ज़ादा parcel deliver करते हो तो आप ज़ादा earning कर सकते हो तो पर packet पे काम करना मेरी इसाब से तो भी आपके लिए ठीक रहेंगा इसमें आप आपकी इसाब से parcel भी ज़ादा ले सकते हो और आपको किसी दिन अगर छुट्टी लेना है तो आप वो भी लेख सकते हो तो अब ये आप पे depend करता है कि आप इसमें से कौन सो option select करते हो या फिर आपको किस service में काम करना है तो जैसे आप ये दोनों में से किसी एक option को आप select कर लोंगे नीचे save and proceed पे आपको click कर देना है फिर इस तरह से interface open हो जाता है अब आपके share में जो भी delivery company के जो hub है जहापर आपको package जाकर आपको यहापर pick करने होते है उसके आपको जो भी है वो address location आपको यहापर दिखाये जाते है अब आपके आप जहापर रहते हो वाससे सबसे नद्दिक का जो भी location है वो आपको select करना है क्योंकि यहापर जो आप यह ID create कर रहे हो यह ID यहापर से तो आपका create हो जाएंगा लिकिन आपको आपका ID active करने के लिए इसके hub पे जाना ज़रूरी है और daily आप जो भी hub यहापर से आप select कर लोंगे उस hub से जाके ही आपको जो parcel है वो collect करने होते है तो जैसे आप यहापर से किसी आप location को आप select कर लेते हो आपको नीचे next पर click कर देना है फिर यहापर next option है bank detail का अब आपका जो भी bank detail है वो आपको आपका IFC code, account number वो सब कुछ यहापर fill कर देना है और नीचे save and proceed पर click कर देना है फिर option है document का document में आपको यहापर आपका pan card का number डालना है अगर pan card आपके बास नहीं है तो नीचे आप जैसी देख पारे हो I don't have a pan card उस पर आपको click कर देना है फिर आपको नीचे verify पर click करना है इसके बाद आपको आधार card का जो आपका number है वो आधार card का number यहापर डालना है और उसके नीचे जो एक box आप देख रहे हो उसमें आपको click करना है और नीचे verify पर click कर देना है अब जो आपके आधार card के साथ आपका mobile number link है उस mobile number पर एक OTP आता है वो OTP आपको यहापर डालना है और फिर नीचे next पर click कर देना है फिर यहापर से आपको driving license का number एंटर करना है अगर आपके पास अपना खुद का driving license नहीं है तो नीचे I don't have a driving license वाले box में click करना है और फिर से नीचे verify पर click कर देना है फिर सबसे last इस तरह से interface open हो जाएंगा सबसे उपर company का नाम है delivery उसके नीचे आप जैसे के देख पार हो profile detail जिसमें आपके profile के सारे detail यहापर दिखाई गई है उसके नीचे आपने जो भी location select किया है आपके hub का उसका आपको total address यहापर दिखाया जाता है और सबसे नीचे जैसे के आप देख पार हो documents you need to carry यहनी के अब आपका ID तो यहापर बन गया है लेकिन आप ID active करने के लिए आपको करना क्या है जैसे नीचे यहापर document दिखाया गया है pen card, adhar card और driving lesson यह सभी original document आपको अपने साथ इस location पे hub के location पे आपको लेके जाने है वहापर जाने के बाद आपके सारे document चेक किये जाएंगे और वहापर से जो आपका ID है वो active करा के दिया जाएंगा तो ID active करने के लिए आपको इसके hub पे जाना ज़रूरी है तो दोस्तों इस तरह से आप delivery company में career delivery boy का काम करके महने का एक अच्छा earning कर सकते है वीडियो अगर आपको अच्छा लगो तो वीडियो को एक like जरूर कर देना चले thank you so much मिलते है अगले वीडियो में